Hello everyone, welcome once again to SSC T point. मैं शुभ पांडे एक बार फिर से आज आपके सामने। अब आप सोच रहे होंगे कि आज क्या लेके आए हैं, क्या आप syllabus का इंट्रोडक्शन करने आए हैं। तो देखिए यार, अभी तक के हमारे एक पूरी सीरीज़ में हमने इकोनॉमिक्स के सभी topics को कवर कर लिया। तो आपकी इकोनॉमिक्स की बात की जाए तो इकोनॉमिक्स का syllabus ओवर हो गया, उसकी कम से कम फाइव प्रैक्टिस टेस्ट हो चुकी हैं। बीच बीच में मैं कुछ प्रैक्टिस टेस्ट लेके आता रहूँगा हर एक वीक में या दो वीक के एंड पे। तो अब आपकी इकोनॉमिक्स की केवल प्रैक्टिस क्लासेस चलेंगी, जो कि हार्डली फोर्टी टू फिफ्टी क्वेश्चंस के मैं एक क्लास को कंडक्ट कर दूंगा। तो इससे क्या होगा, आपकी इकोनॉमिक्स रिवाइज होती रहेगी। बाकी इकोनॉमिक्स में आपको माइक्रो पढ़ाया गया है, आपको मैक्रो पढ़ा दिया गया है, इसी के साथ साथ आपकी ऑलरेडी शेयर बाजार वगैरह भी सबके सब इसमें कवर हो चुके हैं। शेयर मार्केट, सेबी के बारे में, ईडी के बारे में, आरबीआई के बारे में, फिजिकल पॉलिसी के बारे में, तो पूरी प्लेलिस्ट पड़ी हुई है। आपको करना क्या है, जाके प्लेलिस्ट देख लेनी है। आज मैं अब हम स्टार्ट करने वाले हैं Geography के बारे में। किसके बारे में? देखिए, इकोनॉमिक्स की हमारी क्लास ओवर हो चुकी है, ठीक है। अब हम बात करेंगे Geography, जिसमें आप स्टैटिक जीके इन पोर्शन के बारे में बात करेंगे। बाद में हम इनके बारे में शुरुआत करेंगे। आज हम बात करेंगे Geography और स्टैटिक जीके, ठीक है। ये बल्कि थोड़ा सा यहाँ से एरिया हटाइए तो आप इसको कुछ इस तरह से देखिए कि यहाँ तक जनरल साइंस के बारे में बाद में बात करेंगे। फिलहाल आज के लिए हमें यहाँ पे हमारा है कि Geography स्टैटिक जीके को हम तैयार करने वाले हैं। तो अब सवाल ये है कि syllabus क्या होगा Geography और स्टैटिक जीके का, क्या क्या पढ़ेंगे, क्या क्या इंपॉर्टेंट है, कैसे कैसे क्वेश्चंस आएंगे। तो चलिए syllabus के बारे में डिस्कशन करते हैं और जानते हैं कि syllabus कैसे होगा। तो देखिए आ जाते हैं। सबसे पहले हम जैसे कि हम बात करते हैं Geography में, तो Geography में जब आप बात करते हैं वर्ल्ड Geography की या किसी भी तरह की स्टार्टिंग है, सबसे पहले एक आता है द यूनिवर्स, सोलर सिस्टम आता है। फिर आप वर्ल्ड Geography और इंडियन Geography की बात करते हैं। तो देखिए वर्ल्ड Geography में क्या आ जाएगा भाई, वर्ल्ड Geography में बहुत कुछ आता है। अब वर्ल्ड लेवल पे जितनी भी आपकी लेक्स होंगी, माउंटेन्स हैं, ठीक है, लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड्स हैं, ऐसे बहुत सारी चीजें आती हैं, एक बंच है। हालांकि ये जितने भी वीडियोस बनेंगे हार्डली ट्वेंटी से थर्टी मिनट्स के बनेंगे और हर वीडियो के एंड में, हर वीडियो के एंड में आपको टेन क्वेश्चंस प्रैक्टिस को मिलेंगे, मिनिमम टेन क्वेश्चन प्रैक्टिस को मिलेंगे। इकोनॉमिक्स में ऐसा नहीं था, लेकिन Geography में मिलेगा क्योंकि तभी आपको याद होगा। Basic concept in the geography, physiography of India, यहाँ पे आप इंडियन Geography की बात कर रहे हैं। इंडियन Geography की बात करते हैं तो भी उसमें वही सब आता है, जैसे कि इंडियन माउंटेन्स, फिर इंडियन रिवर्स, पेनिनसुलर रिवर्स, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस, मिनरल्स, लेक्स, आप कह सकते हैं नेशनल पार्क, मानसून इंडिया का, और इसके साथ साथ इंडिया के forest, wild life, tribals community, एक बहुत बड़ा सेक्शन Geography कवर करता है। एक्चुअली Geography का थोड़ा सा हिस्सा क्या है, ह्यूज है। तो इन सारी चीजों के बारे में, और ये आपका पूरा बाइलिंगुअल होगा, ये पूरा का पूरा आपका क्या होगा, बाइलिंगुअल होगा। मोस्ट ऑफ द वीडियोस आपको मोस्टली हिंदी में भी मिल जाएंगे, आपको कंटेंट हिंदी में भी मिल जाएगा और उसी के साथ साथ वो कंटेंट इंग्लिश में भी मिलेगा। तो आप परेशान मत होइएगा, यहाँ पे हिंदी इंग्लिश दोनों में मिलने वाला है, ठीक है। इंपॉर्टेंट पासेस जिसे आप दर्रे कहते हैं, ठीक है, Indian cities, their nicknames, India के स्टेट, इंटरनेशनल बॉर्डर, भाई ये सारी चीजें मिलेंगे। और याद रखिएगा कि सबके बाद ये यूनिट वन टू थ्री है, सब वीडियोस में तो मिलेंगे ही मिलेंगे, फिर एक mix test, mix question practice भी हम करते हैं। जैसे कि हमारा ऐसा मानना है कि जितनी ज्यादा आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं उतनी ही चीजें लर्न होती हैं। तो आपको क्या करना है, बढ़िया से नोट्स बना लेना है, बढ़िया से क्या करना है, नोट्स बना लेना है। नोट्स बना लेने से क्या होगा, चीजें आपके लिए आसानी से अवेलेबल हो जाएंगे, ठीक है। क्लाइमेट, सॉइल, वेजिटेशन, ये आपके यूनिट फोर में कवर होगा। इंडियन क्लाइमेट की बात करेंगे, या तो सबसे पहले मैं बता दूं, सबसे पहले हम पूरी वर्ल्ड Geography कवर करेंगे। पहले यूनिवर्स, सोलर सिस्टम, ये केवल एक सिंगल लेक्चर है, ठीक है। इस सिंगल लेक्चर के बाद जो सबसे ज्यादा हम करने वाले हैं वर्ल्ड Geography. याद रखिएगा वर्ल्ड Geography के साथ साथ हम इंडियन Geography भी उसमें से अटैच करते चलेंगे कई बार, जिसमें वर्ल्ड Geography में सबसे पहला लेक्चर जो आपका होने वाला है वो होगा लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड्स का, क्योंकि जब तक आपको लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड्स की समझ नहीं है तब तक कोई पॉसिबिलिटी नहीं है कि आप किसी भी तरह की Geography को समझ पाए। उसी के पैरेलल चलाएंगे फिर एक इंडियन Geography में आपको लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड्स को इंडियन Geography से रिलेट करके भी पढ़ाया जाएगा। ये कुछ शॉर्ट्स वीडियो होंगे, Geography के वीडियो आपको ज्यादा लॉन्ग नहीं मिलेंगे, ट्वेंटी मिनट थर्टी मिनट, लेकिन हर एक टॉपिक को बहुत ही सलीके से कवर किया जाएगा कि एक बार आप देखें ना तो दोबारा आपको उसमें दिक्कत ना आए, ठीक है। तो ये इंटरनेशनल बॉर्डर्स हो गए, जी हाँ। तो ये रहा आपका मोटी मोटा Geography का syllabus. ड्रेनेज सिस्टम में आपको पता है, जब भी आप ड्रेनेज सिस्टम की बात करते हैं तो इसमें आप सीधी बात है रिवर्स की बात करते हैं, ठीक है। तो ये आपको एक सिस्टमेटिक वे में मिल जाएगा। Economic Geography में major ports, major dams, coal fields, minerals, जिसे आप माइंस या मिनरल्स या आप खनिज कहते हैं, ये सारी चीजें। तो आप कह सकते हो कि थोड़ा सा ब्रॉड है, लेकिन इसको अगर आप एक मैनर्ड वे में पढ़ोगे, एक मैनर्ड वे में पढ़ोगे, स्ट्रक्चर्ड वे में, तो आपको दिक्कत नहीं होगी। और साथ साथ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो क्वेश्चंस की प्रैक्टिस है। क्वेश्चन की प्रैक्टिस प्रीवियस ईयर के कर लीजिए। आप अगर पीसीएस या यूपीएससी का भी प्री, प्रीलिम्स दे रहे हैं तो वहां पे ये वीडियोस आपके बहुत ज्यादा काम आने वाले हैं, ठीक है। सवाल है यूनिट सेवन में Human Geography क्या है? यार सीधी बात है, पॉपुलेशन का कॉम्पोजिशन तो इकोनॉमिक्स का भी पार्ट है। और ये मत सोचिए कि केवल ये, ये केवल Geography है। ये जब आप पढ़ते हैं तो ये स्टैटिक पूरा कवर करता है, ये स्टैटिक कवर करता है पूरा Geography का, जैसा कि मैंने आपको जब इकोनॉमिक्स पढ़ाई है तो इकोनॉमिक्स से रिलेटेड जो भी स्टैटिक बन सकते हैं उनकी भी प्रैक्टिस करवाई है। तो जो सब्जेक्ट पढ़ाया जाएगा उसका स्टैटिक कवर हो जाएगा, क्योंकि स्टैटिक तो आप कह सकते हो कि सर हिस्ट्री का भी होता है, पॉलिटी का भी होता है, तो जी हाँ सारे सब्जेक्ट के अपने स्टैटिक होते हैं। हम कोशिश करेंगे कि Geography और इकोनॉमिक्स का सारा का सारा यहाँ कवर हो जाए, उसके बाद आने वाले वीडियोस में हम पॉलिटी वगैरह के बारे में थोड़ी बात करेंगे, ठीक है। तो ये रहा racial groups of India, tribal groups of India, settlement and urbanisation in India, और फिर मिक्स्ड क्वेश्चन लास्ट में, जैसे कि पता है 4 से 5 क्वेश्चन प्रैक्टिस होती है केवल मिक्स्ड क्वेश्चन की, जिसमें जितना syllabus होता है, जैसे अभी एक आपका इकोनॉमिक्स का इस वीक आएगा जिसमें आपको मिक्स्ड क्वेश्चन मिलेंगे। अभी तक जितना पढ़ा है सारे से मिक्स करके क्वेश्चन, एक पूरी 40 से 50 क्वेश्चन की प्रैक्टिस सेट आने वाली है। तो इंट्रोडक्शन में इतना ही, बाकी मिलते हैं आपसे वर्ल्ड Geography के। सबसे पहले हम किससे मिलेंगे? सोलार सिस्टम से मिलेंगे। तो हम सबसे पहले बात करेंगे सोलर सिस्टम, और उसमें भी सबसे मजेदार लेक्चर आपको मिलेगा लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड। एक बार देख लेंगे, आई गारंटी यू कि SSC T POINT पे पढ़ने के बाद मुझसे आप कहीं और जाने की जरूरत नहीं है। तो चलिए अपने इस सफर को आगे बढ़ाते हैं। मेंस आ रहे हैं, मेंस की तैयारियां मेरे साथ कीजिए। मेंस से रिलेटेड क्वेश्चंस आपको हाँ यहाँ पे मिलते रहेंगे। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।